कि नमस्कार दोस्तों मैं अम्रितन जय स्वागत करता हूं आपका हमारे इस चैनल सठीक परामर्स में और इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाया था जो इस तरीके से आप काम कर सकते हैं तो उसमें लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन था और एक सज्जन है उन्होंने कमेंट किया था कि क्या प्रोप्राइटर्शिप कंपनी बनाके वो आयर्शिटी सी में जो खाना का या कैटरिंग का जो सिस्टम होता है उसमें क्या वो पार् आपका प्रोप्राइटर्शिप कंपनी है तो क्या आप कैपेबल है या पॉसिबल है कि नहीं है कि आप कैटरिंग का जो खाना है ट्रेन में वो सप्लाइ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे या टेंडर आप पैंट्री कार का जो होता है वो ले पाएंगे कि नहीं ले पा जाता है क्योंकि उसमें मानेजिए उसका सिस्टम जो है तोड़ा यूनिफर्म होता है और गौर्वर्मेंट के पाथ उसका रिजिस्ट्रेशन सारा रिकॉर्ड पहले से मिलता है और अगर फ्यूचर में कभी इंविस्मेंट बगएदा कभी बात आए तो ऐसी कंपनियां केपेबल हैं तो इसलिए प्राइविट लिम्टेट कंपनी पार्टनर्सिप कंपनी या लिम्टेट कंपनी ऐसी कंपनियों को ज्यादा वेलिवेशन दिया जाता है मगर यह इसका वहाँ पर कोई ऐसा मना भी नहीं है या लिखा हुआ नहीं है कि प्रोप्राइटर्सिप कंपनी है तो वह एप्लिकेशन नहीं कर पाएगा अगर आप proprietorship company चला रहे हैं और आपके पास उसका terms condition पुरी तरीके से है जैसे आपका मालीजे कम से कम 50 लाग से ज्यादा हो उसका turnover आपके पास हो साल का आपका 3 साल पुराना company हो आप कहीं और canteen वगेरा चला चुके हैं अगर आपके पास experience हो आपके पास manpower हो money power हो अगर यह सारी चीजें आपके पास हैं आपका ITR जो है मजबूत हो government का जो license होता है जैसे ISO certification आपका GMP certification या food license यह सारी चीजेंगर आपके पास हैं और सही तरीके से system में हैं तो आप भी तो इसका application कर सकते हैं और आपको लेने से कोई नहीं रोख सकता है तब यह आपके उपर है कि आपकी इस तरह की company बनाईएगा और अगर आप हमारा suggestion माने तो सबसे best होगा कि आप लोग private limited बना के ही काम किजिए क्योंकि इसमें इसको ज़्यादा रहता है और पूरे इंडिया में कहीं भी मानने जी आप ऐसा कोई भी काम निकलता है तो आप उसको भर सकते हैं और उसका tender में participate कर सकते हैं रहा इसका tender के बाद कि इसका कब निकलता है ने निकलता है तो देखिए ऐसा कोई timing नहीं है आप railway की या IRCTC का जो website है उसको follow करते रहिए और newspaper को follow करते रहिए तो ऐसा जो भी tender बगरा निकलता है notification निकलता है वो newspaper और इनके website पे निकलता है आप वहाँ से form download करके अगर आपक की चीज है documents है वह दे सकते हैं और अगर यह लोग shortlist करके आपको बुलाते हैं और आपको अगर shortlisted करते हैं तो फिर आपको आसानी से मिल सकता है मगर आपको documents और paper work अपना पक्का रखना है ताकि आप आसानी से काम ले पाए आसा करता हूं दोस्तों short videos था चीजे समझ में आ इन्निवाद